हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंधित MCQs को सॉल्व करेंगे जो कि आपके डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, उसको शामिल किया है। साथ ही साथ नए क्वेश्चंस को भी इसमें शामिल किया है जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा ताकि इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएँ तो उसको आप आसानी से कर पाएँ। तो चलिए चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर कंप्यूटर सिस्टम को नियंत्रित करता है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है कंप्यूटर सिस्टम को नियंत्रित करता है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, लाइनक्स यूनिक्स का किस प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो यह है मल्टी यूजर मल्टी टास्क, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, GUI का पूर्ण नाम क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका होता है graphical user interface, option A इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लाइनक्स का होम टैब विंडोज़ के किस टैब के समान होता है? तो माई डॉक्यूमेंट के समान होता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर सिस्टम में किसी ऑपरेशन को पूरा करने के लिए किस मेमोरी की अहम भूमिका होती है? तो मेन मेमोरी की इसकी अहम भूमिका होती है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का भाग नहीं है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, इसमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, किस डायरेक्टरी में कॉन्फ़िगरेशन फाइल स्टोर रहती है? तो स्लैश ई टी सी में होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डैश डायरेक्टरी में ऐसी सूचनाओं को रखा जाता है जो अन्य यूटिलिटीज़ के लिए आवश्यक होता है, तो स्लैश बार होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, लाइनक्स में राइट परमिशन के लिए यूजर को निम्नलिखित में से कौन सी सुविधा नहीं दी जाती है? तो फाइल एक्सटेंशन करने की परमिशन नहीं होती है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, हार्ड लिंक फाइल को आ, के लिए लाइनक्स यूजर को किस चिन्ह की सुविधा दी जाती है? तो एल की सुविधा दी जाती है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आ, किसी फाइल की डायरेक्टरी को बदलने के लिए निम्नलिखित में से किस कमांड का यूज़ किया जाता है? तो चेंज डायरेक्टरी का यूज़ किया जाता है, यानी सी डी होगा, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, लाइनक्स की सभी फाइलों का प्रयोग उपयोग करने के लिए किस कमांड का यूज़ करते हैं? तो डी यू डैश सी का यूज़ किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित यानी नीचे दिए गए विकल्पों में से किसी डायरेक्टरी को बदलने के लिए सही सिंटैक्स कौन सा है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है चौदह number question, M V dash I command के लिए कौन सा विकल्प सही है? तो इसका सही विकल्प होता है फाइल को मूव करने से पहले यूजर की अनुमति ली जाती है, तो यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, लाइनक्स की डैश कमांड द्वारा कंप्यूटर सिस्टम से संबंधित यूटिलिटीज़ के बारे में व्यापक जानकारी प्राप्त होती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा मैन, ऑप्शन बी। अगला है, लाइनक्स कमांड टार का पूरा नाम क्या है? तो ये होता है टेप आर्चीव, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइनक्स को सिस्टम में इंस्टॉल करने के लिए रैम का साइज कम से कम कितना होना चाहिए? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो 128 एमबी होना चाहिए। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, 128 एमबी होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में से कौन सा लाइनक्स इंस्टॉलेशन मेथड नहीं है पूछा गया है, तो इसका हो जाएगा अटेंडेड नहीं होगा, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से डिस्क पार्टीशन से संबंधित कौन सा विकल्प गलत है पूछा गया है, तो इसका बी ऑप्शन गलत है, यानी अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, GNU प्रोजेक्ट का आविष्कार किस वैज्ञानिक ने किया था? तो इसका आविष्कार रिचर्ड इंस्टॉलमेंट ने किया था, तो यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विंडोज़ वर्जन 64 बिट्स को सपोर्ट करता है? तो विंडोज़ एक्सपी इसको सपोर्ट करता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, विंडोज़ की स्टार्टअप डिस्प्ले पर कौन से अवश्य दिखाई देता है, अवयव दिखाई देता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 22 का बी हो जाएगा टास्क बार। टास्क बार जो होता है विंडोज़ की स्टार्टअप डिस्प्ले पर अवश्य दिखाई देता है, तो यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हैंड राइटिंग रिकॉग्निशन की शुरुआत किस विंडोज़ के साथ हुई थी? तो ये विंडोज़ 7 के साथ शुरू हुई थी, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 24, यूज़र द्वारा डिलीट किए गए फोल्डर या फाइल आदि को कहाँ से रीस्टोर किया जा सकता है? तो आपके कंप्यूटर में रिसाइकिल बिन होता है, वहाँ से आप इसको फिर से रीस्टोर कर सकते हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, स्टार्ट मेन्यू मेन्यू के अंतर्गत कौन सा ऑप्शन होता है? तो इसमें सभी होते हैं, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जब यूजर को कंप्यूटर का प्रयोग करने कुछ समय बाद करना होता है तो उसके लिए कौन सा विकल्प चुना जाता है? तो स्लीप मोड चुनते हैं, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है नोट नोट पैड का फाइल एक्सटेंशन। इन नोट पैड यूज़ करते हैं उसका फाइल एक्सटेंशन क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आजकल एक्सटेंशन से संबंधित क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, तो उसको आपको ध्यान रखना है। Dot T X T text होता है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिलेक्ट ऑल कमांड किस मेन्यू के अंतर्गत आते हैं? 28 नंबर क्वेश्चन, तो एडिट मेन्यू के अंतर्गत आते हैं, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट होता है क्वेश्चन है 29 नंबर क्वेश्चन, बैकअप किस टूल की सहायता से बनाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डिस्क टूल्स की सहायता से किया जाता है, नहीं ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिस्टम में डेट एंड टाइम बदलने के लिए यह फीचर किसके अंतर्गत निहित होती है? तो ये कंट्रोल पैनल के अंतर्गत निहित होती है, नहीं ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, व्हील टैब द्वारा वर्टिकल एवं हॉरिजॉन्टल स्क्रीन स्क्रॉलिंग की जाती है, यानी ऑप्शन सी इसका हो जाएगा वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल। अगला है फाइल का टाइप जानने के लिए क्या देखा जाता है? तो फाइल का टाइप जानने के लिए उसका एक्सटेंशन देखते हैं, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, किसी फाइल या फोल्डर का नाम बदलने के लिए दबाई जाती है तो एफ टू दबाया जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर का मेन स्विच ऑफ करने करके ऑन करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो आ, इसको जो है स्पेशल बूटिंग कहते हैं, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty five, command prompt screen को साफ करने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है? तो C L S clear screen होता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देते हैं, टाइप कमांड का प्रयोग के लिए किया जाता है, तो टाइप कमांड जो होता है फाइल का कंटेंट देखने के लिए किया जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा एक्सटर्नल कमांड है, पूछा गया है थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, तो मेन मेम होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, किसी डिस्क एरर को सुधारने के लिए या स्पेस चेक करने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है? तो चेक डिस्क होता है, यानी आपका हो जाएगा ऑप्शन बी इसका सही आंसर। तो इस तरह से हमने इस टॉपिक से रिलेटेड सभी क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें और चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि नए नए अपडेट्स आपको मिलता रहे।